बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के अंतर्गत हम लोग बात करेंगे बीए तृतीय वर्ष Home science के Paper-1 के बारे में, अर्थात grahvigyan प्रथम प्रश्न पत्र बीए तृतीय वर्ष अर्थात b.a 3rd year या फिर b.a part 3 बोले, या फिर आप बोल सकते हैं इसको b.a last year या फिर b.a final year. तो सभी छात्र छात्राओं के लिए इंपॉर्टेंट है। हालांकि जो हमने बत-, बातें बताई आपको सभी का मतलब एक ही होता है। तो जो छात्र छात्राएँ होंगे इसमें और उन्होंने Home science लिया होगा अर्थात grahvigyan आपका विषय वस्तु है, तो उसके Paper-1 आपको पता होगा कि grahvigyan, अ, जब आप 3rd year में लेते हैं तो आपको, अ, दो पेपर का सामना करना पड़ता है। तो पहला पेपर जो आपका है उसका नाम क्या है? पहले पेपर का नाम है introduction to textiles and clothing. Okay, इसको हिंदी में क्या कहते हैं? हिंदी में वस्त्र विज्ञान एवं परिधान का परिचय कहते हैं। और जो दूसरा पेपर होता है उसका नाम है एक्सटेंशन एजुकेशन, जिसको आप प्रसार शिक्षा कहते हैं। और इसमें दो ही पेपर होते हैं। तीसरा पेपर आपका कौन सा होता है भाई? मौखिक होता है। तीसरा पेपर कैसा होता है? मौखिक होता है, अर्थात वाइबा होता है आपका। आपके जो है कॉलेज में, अ, जो है कुछ प्रोफेसर जो होंगे वो आएंगे और वो प्रोफेसर आपसे प्रश्न पूछेंगे और आप उसका उत्तर देंगे। ये हिसाब है उसका। तो मौखिक प्रश्न यहाँ से आपसे पूछे जाएंगे। ओके, तो ये बात ध्यान रखेंगे। तो Home science बहुत सारे हमारे ख्याल से बात की जाए तो लगभग 80% जो है लड़कियां Home science पढ़ती हैं, बाकी 20% में जो है, अ, लड़के पढ़ते हैं। तो इसीलिए जो इसके प्रश्न हमने रखे हैं वो जैसे कि आप इससे क्या समझते हैं हर एक चीज़ों में होता है। लेकिन अब आज का वीडियो जो होगा उसमें मैं बोलूँगा कि आप क्या समझती हैं। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। चूँकि आपकी जनसंख्या यहाँ पर कैसी बाहुल्य है तो उसी के हिसाब से सारी चीज़ें होती हैं। तो आइए हम चर्चा करते हैं आसानी से एक एक मुद्दे को आसानी से हम आपको समझाने का प्रयास करेंगे। ये मॉडल पेपर है 2022 की परीक्षा की दृष्टि से और 2023 में भी यह लेक्चर बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। Paper-1 है, Paper-1 का नाम क्या है? वस्त्र प्रधान, वस्त्र विज्ञान एवं परिधान का परिचय। परिधान माने होता है कपड़ा, ठीक है। <clears throat> तो उसका क्या परिचय होता है, पहनने का क्या क्या ढंग होना चाहिए, कैसे क्या, वो सारी चीज़ें इसमें है। ओके, तो इससे मोस्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को हमने छांटा है और विगत वर्षों में जो पूछे जा रहे प्रश्न हैं लगातार, उन प्रश्नों को हमने इसमें रखने का प्रयास किया है। तो बड़े ध्यान से देखने का प्रयास करेंगे सभी लोग वीडियो को, आसानी से हम आपको बताने का प्रयास करेंगे। देखें, बी तृतीय वर्ष grahvigyan अर्थात Home science Paper-1 वस्त्र विज्ञान एवं परिधान का परिचय, introduction to textiles and clothing paper का नाम है आपके। मॉडल पेपर है 2022 का, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न इसमें रखे गए हैं। सभी प्रश्न यहाँ पर आपको करने अनिवार्य हैं खंड आ के, और 50 शब्दों में आपको लिखना होगा खंड आ का। उसके बाद में खंड बा, फिर सा, ये तीन खंड में आपका पेपर डिवाइड होगा। खंड आ जो होगा मेरे प्यारे दोस्तों, हालांकि आपको बता दूं अलग-अलग विश्वविद्यालय अलग-अलग पेपर पैटर्न फॉलो करेंगे, तो आप लोगों को बता दें कि यह पेपर पैटर्न जो है सबसे हमें उचित लगा, इसीलिए हमने यही पैटर्न रखा। चूँकि इसमें 10, अ, अति लघुत्तरीय हो जाते हैं और 10 लघुत्तरीय प्रश्नों को आपको बता दिया जाता है और 5 दीर्घोत्तरीय, जिनमें से 10 के 10 अति लघुत्तरीय करने होते हैं, 5 इसमें से आपको लघुत्तरीय करने होते हैं और 5 में से यहाँ पर आपको 2 करने होते हैं दीर्घोत्तरीय से। ओके, इसको दस जो अति लघु उत्तरीय हैं इनको पचास शब्दों में लिखना होता है, जो लघु उत्तरीय है इनको दो सौ शब्दों में लिखना होता है, और जो दीर्घ उत्तरीय है आपका वो पाँच सौ शब्दों में लिखना होता है एक प्रश्न को। ओके, तो ये एक प्रकार से शब्दों के क्राइटेरिया थी जो हमने आपको बता दी। अब यहाँ पर इसीलिए हमने रखा चूँकि दस दस प्रश्न है। अब ये दस प्रश्न अगर आप लोग तैयार कर लेंगे और दस प्रश्न आप लघु उत्तरीय का और पाँच प्रश्न आपने दीर्घ उत्तरीय का तैयार कर लिया जो इसमें हमने बताया है, बस अगर इतना ही आपने पढ़ लिया तो निश्चित तौर पर सारे के सारी चीज़ें आपकी यहीं से आएंगी और कहीं से कुछ आने की संभावना आपकी नहीं है। ओके, तो हमने जितने भी प्रश्न बनने की संभावना थी हमने उनको उनको रख दिया है, तो आप लोग बड़े ही आसानी से यहाँ से अच्छी अच्छी चीज़ें पा सकते हैं। पहला प्रश्न आपके समक्ष है, वस्त्रोपयोगी रेशों के तीन गुण लिखिए। कि प्रश्न क्या है, वस्त्रोपयोगी अर्थात वस्त्र के लिए उपयोगी जो रेशे होते हैं उनके जो है तीन गुण आप बताइए। तो वस्त्र के लिए उपयोगी रेशों के लिए मतलब कि रेशों के तीन गुण बताने के लिए प्रश्न पूछा गया है। तो जो वस्त्र उपयोगी रेशे हैं उनके तीन गुण, पहला गुण ये है मेरे प्यारे दोस्तों कि ऐसे रेशे क्या होते हैं जो वस्त्र के लिए उपयोगी होते हैं, उन रेशों का पहला गुण ये है कि ये प्रयोजनशीलता है। क्या प्रयोजनशीलता इनका पहला गुण हो गया। दूसरा क्या होता है, प्रयोजनशीलता अर्थात इनका जो है प्रयोजन हम अच्छे तरीके से कर सकते हैं, इनका आयोजन कर सकते हैं, हमको मिल जाते हैं, ये अच्छी बात है। ठीक, दूसरी बात यह है भाई कि ये मौसम के अनुकूल हैं। दूसरी बात क्या है, मौसम के अनुकूल होते हैं। ठीक, दूसरी बात। ठीक, और तीसरी बात ये होती है कि टिकाऊपन इनमें होता है। तो वस्त्र उपयोगी जो रेशे होते हैं हम तो आसानी से सबसे पहली बात मिल जाते हैं। दूसरी बात ये कि मौसम के अनुकूल ये जो है चीज़ें करने मतलब कि क्रिया करते हैं। और तीसरी चीज़ ये है कि टिकाऊपन जो है होता है। तो ये तीन जो है गुण होते हैं वस्त्र उपयोगी रेशों के। ओके, अगला प्रश्न देखिएगा। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, पीताम्बरा क्या होती भाई? पीताम्बरा क्या है? तो पीताम्बरा जो है वो सुंदर धोती को कहा जाता है पीताम्बरा। खास करके जो है ऐसी साड़ी या ऐसी धोती जो कि हैदराबाद के पैठा नामक स्थान पर बनाई जाती है, उसको हम पीताम्बरा के नाम से जानते हैं। और ये रेशम का जालीदार जो है कपड़ा होता है, मतलब कि रेशम का जालीदार वस्त्र होता है। साड़ी का आंचल प्रायः गाढ़ा नारंगी रंग का होता है इसमें, और आंचल जो होता है और बॉर्डर का जो भाग होता है अलग-अलग बना करके फिर साड़ी में सिल करके एक साथ जोड़ दिए जाते हैं। और साड़ी में बीच-बीच में फूल बने होते हैं, गमले बने हुए दिखाई पड़ेंगे, हंस बने होंगे, इन सब तमाम प्रकार की जो है आकृतियाँ उस जो है कपड़े पर, उस साड़ी पर बनाई जाती हैं। तो पीताम्बरा एक प्रकार की साड़ी है जो कि क्या होती है भाई, हैदराबाद के पैठा नामक स्थान पर बनाई जाती है। रेशम की साड़ी होती है, रेशम वस्त्र होता है, जालीदार जो है रेशम का वस्त्र होता है ये। और आंचल गाढ़ा नारंगी रंग का होता है, ये हमने आपको बता दिया। और या फिर लाल रंग का भी हो सकता है। तो ये चीज़ें आपको, और बॉर्डर और जो आंचल होते हैं अलग-अलग बना करके फिर से साड़ी में क्या होते हैं सिल कर एक साथ जोड़ दिए जाते हैं। और साड़ी में बीच-बीच में फूल, गमले और हंस की आकृतियाँ आप देख सकते हैं इसमें। और यह वस्त्र जो है एक प्रकार से बात की जाए तो कलापूर्ण होने के साथ ही साथ बहुत ही वैभवपूर्ण व फिर कीमती होते हैं। ठीक, बहुत ही कीमती ये वस्त्र होते हैं और बड़े-बड़े लोग इसको पहनते हैं। राज परिवारों में जो है बात की जाए तो जब कोई अवसर होता है, कोई विशेष अवसर होता है, तब राज परिवारों में ऐसे वस्त्र लोग वहाँ पर पहनते हैं। ठीक है, ओके, समझ में आ रही बातें। और जो पीताम्बरा नाम का वस्त्र है इसका प्रयोग धार्मिक कार्यों के लिए अधिक मात्रा में होता है। पूजा पाठ करना हुआ तो उस अवसर पर जो है पीताम्बरा लोग वहाँ की पहन करके हैदराबाद में पूजा वगैरह किया करती हैं। ओके महिलाएं, तो ये पीताम्बरा क्या है, एक प्रकार से साड़ी है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। चलिए अगर आपसे पूछ ले कि मणिपुरी कढ़ाई की विशेषताएं बताइए, मणिपुरी कढ़ाई की क्या विशेषता है भाई, तो मणिपुरी कढ़ाई की बात की जाए तो पर्वतीय प्रदेश के, जो है, है मणिपुर, और कढ़ाई के लिए फेमस है मणिपुरी। और कढ़ाई में बात की जाए तो वहाँ के लोगों की प्रकृति प्रियता के साक्षात दर्शन उनकी कढ़ाई में दिखाई पड़ते हैं। और कढ़ाई हेतु उपयुक्त वस्त्र पर तीक्ष्ण व गहरे रंग के जो है प्रयोग करते हैं ये लोग। और कढ़ाई के टाँके जो होते हैं विशेष रूप से साधारण एवं साटिन के प्रकार के होते हैं। इससे कढ़ाई यहाँ की बड़ी फेमस है, कहाँ की, मणिपुरी की। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। एक शब्द आता है आपका पटोला। अगर आपसे पूछ लेता है यहीं पर पीताम्बरा के स्थान पर पटोला क्या है, तो पटोला जान लीजिए क्या होता है भाई। तो पटोला जो है एक प्रकार का वस्त्र होता है जो कि गुजरात के काठियावाड़ में विशेष रूप से बनाया जाता है। और यहाँ पर धीरे धीरे इसका जो है निर्माण अब मुंबई में देखेंगे आप हो रहा है, और सूरत में भी और अहमदाबाद में भी इस जो है जो है पटोला नाम के वस्त्र की जो है जो है बनाई मतलब कि वहाँ पर बनाए जा रहे हैं। और आजकल उड़ीसा की प्रसिद्ध संबलपुरी साड़ियाँ भी पटोला के आकार की ही बनाई जाती हैं। तो हमने आपको बता दें पटोला क्या है, समझ में आ गई बातें। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न आपके समक्ष तीसरा नंबर, रेशे निकालने की प्रमुख विधियां बताइए। रेशे निकालने की प्रमुख विधियां आपसे पूछ रहा भाई, रेशे निकालने की कौन-कौन सी प्रमुख विधियां हो सकती हैं। तो पहली विधि, रेशा अगर निकालना है, किसी वस्त्र में रेशा हो गया तो उसको पानी के द्वारा हम वाटर रेटिंग के द्वारा निकाल सकते हैं। ओके, पानी के द्वारा हम रेशों को निकाल सकते हैं। दूसरी बात हम किसके निकाल सकते हैं भाई, ओस के द्वारा, अर्थात ड्यू रेटिंग के द्वारा हम ओस के द्वारा हम क्या निकाल सकते हैं, रेशे निकाल सकते हैं। तीसरी बात यह है कि लकड़ी के पात्र के द्वारा अर्थात वुडन वेट रेटिंग के द्वारा हम रेशे निकाल सकते हैं। और चौथी विधि इसकी है भाई कि तोड़ करके अथवा पीट कर तंतु अलग कर लिया जाता है, अर्थात ब्रेकिंग एंड जो है सेचिंग। तो ब्रेक जो है ब्रेकिंग ब्रेकिंग एंड सचिंग के माध्यम से हम रेशे निकाल लेते हैं। तो तोड़ करके या फिर पीट करके हम तंतु अलग कर लेते हैं, अर्थात रेशम अलग कर लेते हैं, मतलब रेशे अलग कर लेते हैं। रेशे रेशे मतलब एक प्रकार से तंतु को ही रेशे कहते हैं, चाहे तंतु को चाहे रेशे को, बात एक ही है। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। तो अगला प्रश्न देखते हैं भाई, अगला प्रश्न आपके समक्ष है। अगला प्रश्न आपके समक्ष चौथा नंबर, रेशम कितने प्रकार के होते हैं। प्रश्न क्या है भाई, रेशम कितने प्रकार के होते हैं। आपसे प्रश्न क्या पूछा गया है, रेशम कितने प्रकार के होते हैं। तो रेशम मुख्य रूप से बात की जाए तो पांच प्रकार के होते हैं, और भी रेशम हो सकते हैं, लेकिन मुख्यतः पांच प्रकार के रेशम। पहला कौन सा रेशम होता है आपका, मूंगा रेशम, लिख लीजिएगा। पहला रेशम है आपका मूंगा रेशम। दूसरा कौन सा रेशम है, टसर रेशम। दूसरा कौन सा है, टसर रेशम। तीसरा कौन सा रेशम है आपका, अरंडी रेशम। तीसरा कौन सा भाई, अरंडी रेशम। और चौथा आपका कौन सा है, यूनिबोल्टाइन। क्या, यूनिवोल्टाइन, ये भी एक रेशम का प्रकार है। और पांचवा लिख लीजिएगा रेशम का प्रकार है मल्टीवोल्टाइन। तो एक है यूनिवोल्टाइन और एक है मल्टीवोल्टाइन और एक है अरंडी रेशम और एक है टसर रेशम और एक है मूंगा रेशम। ये पांच रेशम के प्रकार हैं जो कि हमने आपको बता दी। रेशम की बात की जाए तो रेशम को वस्त्रों का राजा कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि रेशम एक जांतो तंतु होता है जो कि सहतूत, जांतो माने होता है प्राकृतिक तंतु है ये, और सहतूत के वृक्षों पर रहने वाले कीड़ों से ये बनाया जाता है खास करके। और रेशम का जो वस्त्र होता है अपनी सुंदरता के लिए, अपनी कोमलता के लिए, इसमें लचीलापन होता है, आकर्षण करने के लिए जाना जाता है। और यही आकर्षणता, इसकी सुंदरता, कोमलता और लचीलेपन के कारण से इसको वस्त्रों का राजा कहा जाता है। क्योंकि इसका विशिष्ट गुण गुण जो है उसके कारण से विश्व में के सभी देशों में मतलब लोग रेशमी कपड़े पहनना गौरव की मान बात मानते हैं। और जो जिनके पास अगर रेशम के कपड़े अगर कोई पहन लिया कोनो व्यक्ति तो बड़े ही एक प्रकार से फख्र से सीना उठा करके चलेगा, सर उठा करके चलेगा कि हाँ बस हम ही है जो कुछ है तो बाकी और कोनो है नहीं। तो रेशम जो है क्या कहा जाता है भाई? वस्त्रों का राजा कहा जाता है। रेशम का रेशा सर्वप्रथम कहाँ और कैसे प्राप्त किया गया ये भी आप बात सुन लीजिएगा। तो रेशम का जो तंतु है अर्थात रेशम का जो जो है तंतु अर्थात जो उसकी जो है डोरा जिसको कहते हैं उसको तंतु रेशा वही कहते हैं, ठीक है। तो रेशम का जो तंतु है उसका उद्भव कहाँ से हुआ भाई? तो उसका उद्भव हुआ है ईसा से लगभग 2000 वर्ष पहले। 2000 साल पहले ईसा मसीह के जन्म के 2000 पहले से ही रेशम का उत्पा मतलब कि उद्भव माना जाता है। एक प्रचलित दंत कथा के अनुसार बात की जाए तो एक सुंदर चीनी रानी सीलिंग ची सीलिंग ची थी और उन्होंने क्या किया, बगीचे में चाय पीने के बाद बाकी बची चाय के प्याले में सहतूत के मतलब कि जो चाय में बचा हुआ था, अभी लास्ट में भी बचता है थोड़ा सा, तो वही जो प्याले में जो कप में बचा चाय थोड़ा सा उसको सहतूत के पेड़ पर लटके हुए कोकून जो है उसी पर डाल दिया उन्होंने। और कुछ देर बाद उन, उसने देखा कि कोकून के ऊपर से एक अविरल व चमकदार धागा निकल रहा है और रानी ने उस धागे को मतलब धागे का राजा को चोगा बना करके भेंट कर दिया था। और इस प्रकार से रेशम मतलब कि चीन को रेशम उत्पन्न करने का सर्वप्रथम देश माना जाता है। तो ये एक कथन है, एक किंवदंती है, दंत कथा है, अर्थात लगा लोग कह रहे हैं इसको कि एक चीनी रानी थी, वो चाय पी रही थी बगीचे में, टहल रही थी और उनका नाम क्या था, सीलिंगची, वो रानी का नाम था। तो बाग बागीचे में टहल रही थी, चाय का जो है कप में थोड़ा सा चाय बचा, उन्होंने वहीं पर ऐसे फेंका ऊपर और वो जा कर के कोकून पर पड़ा और वो देखा कि कुछ देर बाद में क्या हुआ, वो जो है वहाँ से कोकून से जो है टघल करके, चूँकि चाय गर्म थी थोड़ा सा, उससे क्या हुआ जो है धागे निकलने लगे चमकीले। तो उन्होंने देखा कि ये भाई ये धागे हैं और उसी धागों को उन्होंने निकाला और धागों को निकालने के बाद में और भी उसी वही प्रकार की प्रक्रिया करी और एक चोगा बनाया, रोब जिसको कहते हैं अंग्रेजी में, तो रोब बना करके राजा को भेंट कर दिया। और इसके बाद में तो इसीलिए ये कहा जाता है कि रेशम का जो उत्पत्ति हुई कहाँ से हुई है, जो है चाइना में हुई है। ओके, बात ध्यान रखेंगे। रेशम मुख्यतया दो प्रकार से हम लोग उत्पादित करते हैं। एक तो हम लोग जो है स्वतः बना मतलब बनाते हैं रेशम को, बना भी सकते हैं, अर्थात स्वाद निर्मित रेशम, और एक होता है उत्पादित रेशम। तो हम एक बनाते हैं रेशम और एक उत्पादन रेशम की क्या जाता है, दो प्रकार के रेशम। ओके, रेशम की कई रासायनिक विशेषताएँ होती हैं, ठीक है, कोई मतलब भौतिक विशेषताएँ भी कई होती हैं। तो अभी हम इसको समझते हुए आगे बढ़ेंगे। हालांकि अब यहाँ पर ज़्यादा उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी आपको बता दें रेशम की रासायनिक विशेषताएं हैं, जैसे कि हल्के अम्लों के प्रयोग से रेशम के तंतु पर कोई हानिकारक प्रभाव नहीं पड़ता, रेशम के तंतु पर क्षार का हानिकारक प्रभाव पड़ता है, और रेशम के तंतु में रंगों के प्रति अधिक सादृश्यता रहती है। रेशम में कोमल तंतुओं पर शक्तिशाली ब्लीच का प्रभाव हानिकारक पड़ता है। तो ये कई चीज़ें थी उसके बारे में जो कि हमने आपको बता दी। अब आगे हम समझते हैं और भी मुद्दों को जानते हुए। ओके, आगे समझते हैं भाई। अगला प्रश्न आपके समक्ष आ चुका है, पांचवा नंबर प्रश्न है, रियान का पिता किसे कहा जाता है? रियान का पिता किसे कहा जाता है भाई? तो रियान का पिता किसे कहा जाता है? काउंट हिलेरे डी चारडोनेट को। किसको? काउंट हिलेरे डी चारडोनेट को कहा जाता है रियान का पिता, क्योंकि इन्होंने अठारह सौ चौरासी ईस्वी में काउंट हिलेरे डी चारडोनेट ने सबसे पहले रियान का तंतु खोजा था, नाइट्रोसेल्यूलोज, जो उसका तंतु है रियान का, नाइट्रोसेल्यूलोज निर्मित किया, और इस वैज्ञानिक की उपलब्धि के कारण से ही इसे क्या कहा जाता है? रियान का पिता अर्थात फादर ऑफ रियान के नाम से जाना जाता है। किसको? काउंट हिलेरे डी चारडोनेट को। ओके, बात ध्यान रखिएगा। रियान की बात की जाए तो रियान जो होते हैं मुख्य रूप से इनको हम दो आधारों पर बांट सकते हैं, जैसे कि एक होता है पुनर्निर्मित सेल्यूलोज से निर्मित रेशम जो होते हैं, और एक होते हैं एसीटेट सेल्यूलोज, अर्थात एक एसीटेट से बनाए जाते हैं सेल्यूलोज, और मतलब कि एसीटेट सेल्यूलोज से बनाए जाते हैं रियान एक, और एक होता है जो है पुनर्निर्मित सेल्यूलोज से निर्मित रियान। अब पुनर्निर्मित भी कई चीज़ें आ जाती हैं, जैसे कि नाइट्रो जो है इल्यूज मेथड होता है उसमें, अर्थात नाट जो है नाइट्रो सेल्यूलोज विधि, और एक बिस्फोक मतलब बिस्कोस विधि होती है, एक कुप्रामोनियम रियान जो है विधि होती है बनाने की। तो ये कई प्रकार के रियान होते हैं जो कि हमने आपको बता दिए। ओके, आगे बढ़ा जाए। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, छठवां नंबर प्रश्न है, सिलाई निर्माण के पांच उपकरण के नाम बताइए। सिलाई निर्माण के पांच उपकरण के नाम बताइए, अर्थात सिलाई करते समय कौन-कौन से पांच उपकरण की आवश्यकता सबसे ज़्यादा पड़ती है। प्रश्न क्या है? सिलाई निर्माण के पांच उपकरण के नाम बताइए। तो पहला कौन सा भाई? अगर आपके पास जिन इनमें से जो लड़कियां होंगी जो कभी सिलाई उलाई करी होंगी उनको पता होगा बिना कैंची के कपड़ा कैसे काटेंगी, नहीं काट पाओगी ना। तो पहली बात यह है कि कैंची होना परम आवश्यक है। तो सिलाई मतलब कि सिलाई निर्माण के पांच उपकरण के नाम अगर आपसे पूछे तो क्या बताएंगे? पहली बात तो कैंची होनी चाहिए, और अच्छी कैंची सान वान रखा रहना चाहिए कैंची पर, ताकि अगर कोनो कपड़ा अगर आप काट रही हैं तो अच्छे तरीके से कट जाए। तो इसके लिए क्या होना चाहिए, आपकी कैंची पर सान रखा होना चाहिए, अर्थात कैंची खूब पहाटाई बढ़िया एकदम से हो ताकि वो कट जाए वैसे खूब बढ़िया से, ठीक है। और दूसरी बात ये है, दूसरी बात एक ये है कि सिलाई निर्माण के पांच उपकरण में दूसरी बात है कि इंची टेप हो ज़रूरी है। कौन? इंची टेप अगर ना हुए तो कैसे आदमी नापे कि हाँ किस प्रकार से जो है, ये थोड़ी सी अवधी भाषा में हमने बोल दिया, आपको अवधी कैसी लग रही है मेरे द्वारा, तो अवधी भाषा में कैसे बोलेंगे कि मान लीजिए दूसरी बात क्या है भाई, इंची टेप आपके लिए हो ज़रूरी है। अगर इंची टेप ना ही है तो फिर जो है आप कपड़ा कैसे नापू, नहीं नाप पेबू ना, तो ऐसे ऐसे बोला जाता है अवधी में। तो सिलाई निर्माण के पांच उपकरण कौन कौन से? पहला क्या भैया? पहला कैंची होना परम आवश्यक है। दूसरा क्या? इंची टेप का होना परम आवश्यक है। कैंची से कपड़े को काटा जाता है और इंची टेप से क्या क्या आता है, कपड़ों की लंबाई और चौड़ाई को मापा जाता है। और तीसरी बात क्या होनी चाहिए आपके पास, अब आपने कैंची से काट लिया और नाप लिया कि हाँ कैसे कैसे काटना है, उसके बाद में फिर क्या करना था आपको, उसके बाद में धागा आपके पास होना चाहिए, रील का डोरा होना चाहिए, जिससे आप उसको जो काटा है आपने उसको सिएंगी, नहीं तो जिसने दिया है ना आपको सिलने के लिए कहेगा कि हमारा कपड़वा तुम काट डाले, अब इसको सियोगे कैसे जब आपके पास धागा वही नहीं है। तो धागा का होना परम आवश्यक है। और चौथी बात है कि आपके पास सुई होनी चाहिए। अब धागा है, अकेले धागे तो कुछ कर नहीं पाएगा, सुई भी होना परम आवश्यक है, तो सुई आप लिख दीजिएगा चौथी। पाँचवें पूछा गया ना, पाँचवा में आप लिख सकते हैं क्या, पिन होना चाहिए, पिन कुशन एक होता है, पिन और पिन कुशन दोनों आपके होने परम आवश्यक हैं। तो ये सिलाई निर्माण के पांच उपकरण थे जो कि आपको मशीन में लगने थे। ओके, अगर आपसे पूछे सिलाई मशीन के पांच मुख्य भाग के नाम बताइए, ये भी एग्जाम से कभी कभी पूछ सकता है कि सिलाई मशीन के पांच मुख्य भाग के नाम बताओ। तो पहला मुख्य भाग सिलाई मशीन का है निडल प्लेट। क्या निडल प्लेट होता है उसमें सिलाई मशीन में। दूसरा कौन सा होता है, स्लाइड प्लेट होता है। तीसरा कौन सा होता है, प्रेशर फुट लिफ्टर होता है। क्या प्रेशर फुट लिफ्टर होता है एक, जो कि एक प्रकार से जिससे पैर दबाया करो इसे चलता रहता है ये, तो प्रेशर फुट लिफ्टर होता है। चौथा कौन सा होता है, थ्रेड गाइड होती है। और पांचवा कौन सा होता है उसमें, प्रेशर बार रेगुलेटिंग स्क्रू होता है। क्या प्रेशर बार रेगुलेटिंग स्क्रू होता है किसमें, सिलाई मशीन के मुख्य भागों में। तो पांच मुख्य भाग कौन कौन से, पहला निडल प्लेट, दूसरा स्लाइड प्लेट, तीसरा प्रेशर फुट लिफ्टर, चौथा थ्रेड गाइड और पांचवा pressure bar regulating screw. Okay, ये पांच जो हो गए आपके सिलाई मशीन के मुख्य भाग। अगर आपसे पूछेगा कि जो है प्रश्न पूछ ले कि नीडल थ्रे मतलब कि थ्रेडर क्या होता है, नीडल थ्रेडर जो हमने आपको बताया वो आखिरकार है क्या, ठीक। तो ये क्या होता है, धागा डालने में मदद करता है जो नीडल थ्रेडर होता है मशीन में। और इसमें बात की जाए जो नीडल प्लेट जिसको आप कहते हैं, तो वही नीडल थ्रेडर एक होता है, तो उसी में नीडल प्लेट के तो वो जो होता है धागा डालने में मदद करता है। और इससे क्या होता है कि इसमें एक पत्ती लगी होती है तथा उसके आगे तार लगी हुई होती है, जिसकी सहायता से धागा क्या होता है सीधा होकर के सुई में डाला जा सकता है। तो ये चीज़ है, ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। और मशीन का एक तेल होता है जो कि मशीन में डाला जाता है, तो भी बड़ी जो है खास करके चीज़ होती है। मशीन में तेल तेल डालते समय कई बातों का ध्यान रखना चाहिए। आपको बता दें क्या, अगर आप सी रही हैं तो आपको बता दें ताकि आपको सीने में कोई कठिनाई ना हो। जब भी आप मशीन में तेल डालें तो उसके समय आपको बैलेंस व्हील को सामने तथा पीछे की ओर घुमाते रहना चाहिए, जिससे तेल जो है वो सब जगह पर फैल जाए और पूरा का पूरा क्या हो जाए, तेल सब जगह पर लग जाए। दूसरी बात कि सभी जोड़ों या पुर्जों में भी तेल डालना चाहिए। तेल डालने के बाद मशीन को कुछ समय तक खाली या पुराने कपड़े पर चलाना चाहिए, अन्यथा कपड़े पर तेल के दाग जो है लग जाएंगे। इससे जो दूसरा व्यक्ति आपको कपड़ा दिया होगा सिलने के लिए वो ख़राब हो जाएगा और बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा कि हमारा कपड़ा बर्बाद कर दिए। ठीक, तीसरी बात ये होनी चाहिए कि अगर तेल आप डाल रही हैं तो तेल देने के बाद कभी-कभी मशीन को धूप में भी रख देना चाहिए। इससे क्या होता है कि मशीन आवाज़ कम करती है और हल्की चलती है, आवाज़ नहीं करेगी। मतलब अगर बहुत लोगों की मशीन हमने सुना है अगर कहीं पर चलती है, हम एक रूम लिए थे हम कानपुर में जो है जो है लेकर के पढ़ते थे, तो वहाँ पर एक आंटी जी थी, तो जो है बाहर आकर के सीती, तो उनकी मशीन बहुत ज़्यादा आवाज़ करती, तो हम कहे थोड़ा सा थोड़ा धीरे चलाओ, तो कहें भैया क्या करें ऐसे जो है चलती है। तो हमने उनसे बताया था यही कि जो है आप क्या करो कि जब मशीन में तेल डालो तो उसको जा कर के दो महला पे रख आओ छता पे, ताकि वो जो है घाम लाग जाए, विटामिन डी वो मिल जाए और सही तरीके से तब चलने लगेगी वो। तो ये बात ध्यान रखेंगे, तेल देने के बाद कभी-कभी क्या करें आप धूप में रखें, और जिससे क्या होगा धूप में रखने से कि आवाज़ कम करेगी और हल्की चलेगी, सलसल चलेगी मशीन। और चौथी बात यह है कि तेल डालने के बाद बिना चलाए मशीन को बंद नहीं करना चाहिए। अगर तेल आपने डाल दिया तो उसके बाद में मशीन को चला दें, एक बढ़िया से थोड़ा सा चला दीजिए ताकि क्या हो तेल सब जगह पर लग जाए। ओके, बात क्लियर हो गई। और एक जो है मशीन चलाते समय एक और कारण फंसता है, जब सिलाई शुरू कर देते हैं आप लोग तो सिलाई अब प्रश्न एक बनता है कि सिलाई शुरू करते समय धागा उलझने के क्या कारण हो सकते हैं। अर्थात जो धागा उलझ जाता है, कभी-कभी आप नई नई कभी जो है मशीन पर बैठी हो और उसमें क्या हो जाए, आप जो है रील लगाई और धागा ही फंस गया, तो क्यों फंसता है, तो उसमें क्या कारण हो सकते हैं धागा फंसने के। पहला कारण ये हो सकता है कि बाबिन में धागा अधिक भरा होने से क्या होता है, अगर आपने बाबिन में धागा अधिक भर दिया तो इससे क्या हो जाएगा भाई, धागा फंस जाएगा। दूसरी बात क्या कि मशीन की अगर सफाई नहीं होती है तो उससे भी धागा फंसने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तीसरी बात यह है कि नीचे का धागा ऊपर की ओर निकाला होने से भी क्या होगा, धागा आपका फंस जाएगा। चौथी बात यह है कि मशीन में तेल अगर आप नहीं डालेंगी तो क्या हो जाएगा, तब भी धागा जल्दी फंसेगा। पांचवी बात यह है कि दोनों धागे प्रेशर फुट के पीछे ना ले गए, मतलब कि पीछे ना ले गए हों, तब आपका जो है धागा क्या होगा। अगर दोनों धागे प्रेशर फुट के पीछे ना ले गए हों तो क्या होगा, तब क्या होगा, आपका फंस जाएगा धागा। तो ये धागे फंसने के कुछ कारण हैं और ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो इतनी चीज़ क्लियर हो गई, आगे बढ़ा जाए। कभी-कभी आपसे पूछता है कि पैटर्न बनाने हेतु किन वस्तुओं की आवश्यकता होती है। अर्थात जब आप पैटर्न बना रही हैं कि हाँ हमको का सिलना है, अगर कह रहा कि हाँ पैंट बुशर्ट आपको सिलना है, पैंट शर्ट, तो पैंट शर्ट सिलने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, क्या क्या चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। तो सबसे पहले क्या करेंगे, नापने का टेप आपके पास होना चाहिए जिससे आप उसकी नाप करेंगे, और एक स्केल होनी चाहिए, सीधी स्केल, अर्थात पटरी एक सीधी सी होनी चाहिए ताकि आप नाप लें तो इस कहाँ कहाँ पर छुही और जो है चाक से उसको निशान मारते रहें। और इससे क्या होगा, इससे यही होगा कि हाँ आप सीधी सीधी मतलब लाइन एकदम से आपकी सीधी होगी। तीसरी बात क्या भाई, पेंसिल हो, पेंसिल अगर नहीं तो आप कोई छुही है, चाक है, कुछ भी है वो आपके पास होना चाहिए। एक ब्राउन पेपर होना चाहिए और एक कागज़ काटने के लिए कैंची होनी चाहिए और एक टेबल जो है लकड़ी के टेबल जिस पर परसज्जा ना की गई हो या उसके ऊपर जो है फला लेन का कपड़ा बिछा दिया गया हो वो होना चाहिए। और सातवीं बात प्रेस आपके पास होनी चाहिए। तो ये कई चीज़ें होनी चाहिए पैटर्न अगर आपको बनाना, ड्राफ्टिंग अगर आपको करनी है। ओके, ड्राफ्टिंग माने समझते हैं ना, ड्राफ्टिंग बनाने की कई विधियाँ हैं, जैसे कि सर्वप्रथम सबसे पहले कपड़े पर आर्डर बुक में जो है लिखे नाम के अनुसार ड्राफ्ट बनाया जाता है। उसके बाद में जिस ब्राउन पेपर पर आप ड्राफ्ट करें, नाप उसी पेपर के किनारे पर लिख दे कि हाँ कितना नाप किसका है, कमर कितनी है और उसके बाद में लंबाई कितनी है और चेस्ट कितना है, या इसी प्रकार से पूरा का पूरा नाप लें। उसके बाद में फिर गोलाई वाले स्थान पर हल्के हल्के निशान डालने चाहिए और वस्त्र के आगे पीछे के भाग तीरा, आस्तीन, कॉलर ये सब मतलब कि बनाएँ। इससे क्या होता है, वस्त्र के संपूर्ण भाग दिखाई देंगे। तो वस्त्र के आगे पीछे के भाग, तीरा, आस्तीन, कॉलर ये सब जो है क्या बनाएँ बनाएँ, इससे क्या होगा, संपूर्ण भाग दिखाई पड़ेगा कि हाँ क्या क्या चीज़ें होनी है। और ड्राफ्ट की जो प्रत्येक रेखा होनी चाहिए वो आपकी शेप साफ होनी चाहिए, मतलब एकदम से साफ साफ होनी चाहिए ताकि दिखाई पड़े। ओके, ये बात क्लियर होगी आपकी। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है तो सिलाई निर्माण के पाँच उपकरण हमने आपको बता दिए, सिलाई के बारे में हमने खूब आपको बता दिया। अगला प्रश्न आपका छठा सातवां नंबर प्रश्न है कि परिधान निर्माण हेतु वस्त्र कैसे तैयार करेंगी। अगर आपको परिधान निर्माण हेतु प्रश्न पूछा गया कि परिधान निर्माण हेतु वस्त्र कैसे तैयार करेंगी आपको, तो परिधान निर्माण के हेतु वस्त्र जो है कैसे तैयार करेंगी। पहली बात तो यह है कि सिलाई हेतु उपयुक्त वस्त्रों का चुनाव किया जाए कि हाँ कौन से वस्त्र को हमको सीना है। दूसरी बात क्या, वस्त्र का रुख पहचाना जाए कि हाँ आखिरकार वस्त्र कैसा है और उसके हिसाब से जो है सिला जाए। तीसरी बात क्या है भाई, वस्त्र की सिकुड़न दूर करना। ये अगर आपको वस्त्र बनाना है किसी का तो आप वस्त्र की सिकुड़न को दूर करें। चौथी बात क्या है, वस्त्र की सिकुड़न मतलब कि चौथी बात क्या है, वस्त्र पर क्या करें आप सिकुड़न दूर करने के लिए इस्त्री करें, अर्थात प्रेस करें, जो है प्रेस जिसको कहते हैं, तो प्रेस कर देना चाहिए। पांचवी बात यह है कि पैटर्न हेतु वस्त्र तैयार किया जाए कि हाँ किस पैटर्न पर बनाना है, क्या क्या चीज़ें, तो ये चीज़। तो इस प्रकार से परिमाण मतलब कि परिधान निर्माण हेतु वस्त्र आप जो है इन पांच तरीकों को जो है पैटर्न में ला सक करके आप लिख दीजिएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। आपसे पूछ सकता है कि कपड़ा काटने के सहायक यंत्रों के नाम लिखिए, तो सुइयाँ, कैंची, धागा, अक्सी, पहिया, चाक, पिन, ये सब कपड़ा काटने में सहायक होते हैं। कपड़ा काटते समय ये सब चीज़ें होनी चाहिए। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। कभी-कभी आपसे पूछ सकता है कि कपड़ा काटने के चार सिद्धांत बताइए या कपड़ा काटने के कुछ सिद्धांत बताइए, तो कैसे आप बताएंगे? तो कपड़ा काटने की सिद्धांत की बात की है तो पहला लिखिएगा कि जो है प्रिंट की दिशा, सही फोल्ड आदि बातों पर समुचित आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि प्रिंट की दिशा कैसी है, हमने फोल्ड सही से मोड़ा है कि नहीं मोड़ा है, मतलब कि हमने जो है फोल्ड वाले मोड़ना ही होता है, तो हमने मोड़ा है सही से नहीं मोड़ा कपड़ा। दूसरी बात क्या होनी चाहिए, दूसरी बात ये होनी चाहिए कि पोशाक के बड़े हिस्सों को सबसे पहले काटना चाहिए। ऐसा करने से क्या होता है कि छोटे हिस्से काटने में आपको मदद मिलेगी, सुविधा मिलेगी। दूसरी तीसरी बात क्या है इसकी भाई, कपड़ा काटने की, कपड़ा काटने की तीसरी जो सबसे आसान बात यह है कि आपको क्या ध्यान रखना चाहिए, जब दो हिस्से एक जैसे होते हैं, जैसे कि जो है आपको बाहें निकालना है हाथ की, तो जब दो हिस्से एक जैसे हों तब दोनों हिस्से एक साथ काटने चाहिए ताकि दोनों जो है बराबर हों, ताकि कोई क्या हो, दिक्कत ना हो। ठीक, जैसे कि पॉकेट बनाना हुआ, कप बनाना हुआ, योग बनाना हुआ, ये तमाम सारी चीज़ें। ओके, चौथी बात यह है कि पोशाक के दाएं और बाएं हिस्से काटते समय कपड़े को आड़ा या सीधा मोड़कर, यानी कि अच्छी साइड को अच्छी साइड पर रखना, मतलब कि जो अच्छी साइड है उसको अच्छी साइड पर रख, रखना चाहिए। जब दोनों हिस्से अलग-अलग काटने हों तब पहले पैटर्न की सीधी साइड ऊपर की तरफ रख करके काटना चाहिए और दूसरी बार उसी पैटर्न की उल्टी साइड ऊपर की तरफ रख करके काटना चाहिए, जैसे कि आस्तीन हो गया, फ्रंट हो गया, इसको इस तरीके से रख करके। ओके, ये बात क्लियर हो गई। आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए मेरे प्यारे दोस्त। चलिए आगे बढ़ते हैं और मुद्दों को हम समझने का प्रयास करते हैं। प्रश्न क्या है, प्रश्न पूछा गया आपसे, प्रश्न आपसे पूछा गया, क्या प्रश्न पूछा गया भाई? प्रश्न है कि कपड़ा काटने के चार सिद्धांत बताइए। हमने आपको बता दिया पहले ही, कपड़ा काटने के लिए चार सिद्धांत हमने आपको पहले ये बताई ही, तो अभी मैं यही बता रहा था कपड़ा काटने के चार सिद्धांत। तो ये सुन लीजिए, पहले की थोड़ा हमने अभी भी बता दिया कपड़ा काटने के हमने चार सिद्धांत बता दिए, प्रश्न ही हमने रखा था। ठीक, आगे देखते हैं। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, नौवां नंबर प्रश्न देखेंगे, धागे कितने प्रकार के होते हैं। वीडियो अपलोड हो जाएगी, आप यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं उसको। ओके, प्रश्न क्या है, प्रश्न आपके समक्ष है कि धागे कितने प्रकार के होते हैं। भाई बड़ा बढ़िया प्रश्न है। धागे मुख्य रूप से बात की जाए तो तीन प्रकार के होते हैं। धागे कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। पहला धागा कौन सा होता है? साधारण धागा, अर्थात सिंपल यार्न। धागे को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? यार्न कहते हैं। तो आपसे पूछा गया कि धागे कितने प्रकार के होते हैं, तो मुख्य रूप से धागे तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है आपका साधारण धागे अर्थात सिंपल यार्न, दूसरा होता है सम्मिश्रण धागे अर्थात कॉम्प्लेक्स यार्न, और तीसरा होता है आपका नॉवेल्टी या फिर फैंसी धागे जिसको आप कहते हैं, ओके, यानी नॉवेल्टी यार्न या फिर फैंसी यार्न, ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। तो ये चीज़ हो गई आपकी, तीन हमने बता दिए। यहीं पर कभी-कभी आपसे प्रश्न पूछता है कि फैंसी धागों के कोई पांच प्रकार बताइए। तो फैंसी धागों के पांच प्रकार में जैसे पहला आपका आता है स्पाइरल धागा, दूसरा होता है रेटिन धागा, तीसरा है फ्लेक धागा, चौथा है आपका लूप धागा, पांचवा है आपका स्लब धागा। तो ये पांच प्रकार हैं आपके फैंसी धागों के, ओके, क्लियर हो गई बातें। आगे बढ़ा जाए, अगला प्रश्न देखते हैं। दसवां नंबर प्रश्न है, प्राणीज तंतु कितने प्रकार के होते हैं? प्राणीज तंतु माने होता है जो प्राकृतिक तंतु हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, मतलब जो जंतुओं से हमको मिलते हैं। तो ये जो है प्राणी तंतु क्या होते हैं भाई? प्राणी तंतु पहले सबसे जानिए क्या होते हैं। प्राणी तंतु या प्राकृतिक तंतु जो होते हैं वो क्या होते हैं? तो प्राकृतिक तंतु मुख्य रूप से आपके तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है वानस्पतिक तंतु, दूसरा होता है जांतु तंतु, मतलब जंतुओं से जो मिलता है, वनस्पति से जो मिलता है तो वनस्पतिक तंतु, जंतुओं से जो मिलता है वो जांतु तंतु, और जो खनिज जो है हमसे मिलता है, अब तंतु को अंग्रेजी में फाइबर्स कहते हैं, ओके। और जो है एक तीसरे हमसे खनिजों से प्राप्त होते हैं तंतु, तो खनिज तंतु होते हैं, ओके। अब जो प्राणीज तंतु होता है आपका, जो प्राणी तंतु होता है, कभी-कभी पूछता है, अगर आपसे पूछे यहाँ प्राणी तंतु है तो प्राणी तंतु होता क्या है? तो प्राणी तंतु क्या होता है भाई? पशुओं की खाल व कीड़ों के स्राव से प्राप्त किए जाते हैं प्राणी तंतु। रासायनिक संगठन के मुख्य भाग प्रोटीन का होना होने के कारण क्या होता है भाई? सॉरी, बहुत बहुत सॉरी। तो क्या होता है, रासायनिक संगठन के मुख्य भाग प्रोटीन का होने के कारण से इन्हें प्रोटीन तंतु भी कहा जाता है। तो अगर आपसे पूछे प्रोटीन तंतु किसे कहा जाता है, तो प्रोटीन तंतु प्राणी तंतु को ही प्रोटीन तंतु कहा जाता है, क्योंकि रासायनिक संगठन जो है इसका प्रोटीन के मुख्य भाग का बना हुआ होता है, इसलिए, ओके। प्रश्न है आपका कि प्राणीज तंतु जो होते हैं कितने प्रकार के होते हैं? तो प्राणीज तंतु आपके कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। प्राणी तंतु कितने प्रकार के? दो प्रकार के। पहला आप देखते हैं जो है प्राणीज, मतलब जो जंतुओं से मिलता है हमको, ऐसे जो है जंतुओं के बाल हो गए, तो भेड़ का जो बाल होता है उससे क्या बनते हैं? ऊन आपके बनते हैं। तो वूल, अंग्रेजी में ऊन को वूल कहते हैं, W double O L, okay. तो वूल अर्थात ऊन जो होता है ये पहला प्राणी तंतु है। दूसरा कौन सा होगा आपका? वो भी रेशम वाले कीट जो है उससे जो निकलता है रेशम, तो रेशम जो है मेरे प्यारे दोस्तों ये दूसरा है। तो पहला क्या है? ऊन, ठीक है, और दूसरा क्या है? रेशम। ये क्या है? प्राकृतिक तंतु है, ओके, मतलब सॉरी प्राणीज तंतु हैं, ओके। कृत्रिम तंतु क्या होते हैं? तो कृत्रिम तंतु ऐसे तंतु होते हैं जो कि प्रकृति के किसी स्रोत से प्राप्त नहीं होते हैं, बल्कि रासायनिक व यांत्रिक विधियों से हम लोग बनाते हैं, ओके। और ये तंतु प्राकृतिक तंतुओं की अपेक्षा अधिक मजबूत एवं स्थायी होते हैं, कृत्रिम तंतु जो होते हैं। कृत्रिम तंतु की बात की जाए तो कृत्रिम तंतु दो प्रकार के होते हैं कृत्रिम तंतु भी। पहला कृत्रिम तंतु जो होता है, कृत्रिम तंतु कितने प्रकार के होते हैं, वो भी दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है मानव द्वारा निर्मित तंतु अर्थात मैन मेड फाइबर, और दूसरा होता है आपका रासायनिक विधियों से निर्मित तंतु अर्थात सिंथेटिक फाइबर्स। तो एक सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं और एक मैन मेड फाइबर होते हैं, दो प्रकार के कृत्रिम तंतु आपके होते हैं। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। क्लियर होगी बातें, आगे बढ़ा जाए तो ये आपका क्लियर हो गया। तो ये दस प्रश्न हमने आपको बता दिए, ये अति लघु उत्तरीय टाइप के प्रश्न थे। अब हम लघु उत्तरीय प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और मुद्दों को हम समझने का प्रयास करते हैं। ओके, तो अगला प्रश्न आपके समक्ष है। अब यहाँ पर हम खंडबा की बात करेंगे। खंडबा से जो प्रश्न आपके पूछे जाएंगे वो लघु उत्तरीय टाइप के प्रश्न होंगे, जिनको आपको सभी प्रश्न करने हैं और दो सौ शब्दों में आपको उत्तर लिखना है। दस प्रश्न यहाँ पर अति लघु उत्तरीय के होंगे, लेकिन इनमें से क्या होता है, जैसे दूसरा प्रश्न दिया है, मानव द्वारा निर्मित तंतुओं का वर्णन करो या कीजिए, और और करके दूसरा प्रश्न यहीं पर दिया गया कि ऊन की भौतिक विशेषताएं बताइए। अब यहाँ पर जो है इसको लेकर के दो प्रश्न हुआ दूसरे में, लेकिन है क्या, एक ही है। अब यहाँ पर आपको करना चाहे ये करोगे चाहे ये करोगे, दोनों में से केवल एक ही करना, चाहे आप मानव के द्वारा निर्मित तंतुओं के बारे में बता दो और चाहे ऊन की भौतिक विशेषताओं को बता दो, ठीक है। दोनों में से कितना करना है, एक ही करना है, दोनों मत करिएगा, नहीं तो आपको नंबर वैसे तो मिल जाएगा, पूरा नंबर मिलेगा, दोनों कर देंगे तब भी आपको दस नंबर मिले, मतलब कि आठ नंबर मान लेते मिलता है आपको एक करने से ये वाला, तो ये करेंगे तो आठ और नहीं मिलेगा आपको, आठ ही नंबर मिलेगा, चाहे आप जो है खूब लिख डालो इसमें, कोई दिक्कत की बात नहीं, ओके। लेकिन आप लिखना मत, आप समझदार हैं, तो आपको यही मेरी राय है कि आप इसको लिखने का प्रयास करें और इसको दोनों में से केवल एक लिखने का प्रयास करें, चाहे इसको लिखें और चाहे इसको लिखें, बस यही मेरे कहने का मतलब है, ओके। जब भी आपके एग्जाम्स में अथवा करके दिया जाएगा तो आप समझ जाइएगा कि चाहे ऊपर वाला करना है चाहे नीचे वाला करना, दोनों में से केवल एक ही करना है, ठीक है। चलिए दूसरा नंबर प्रश्न है कि मानव द्वारा निर्मित तंतुओं का वर्णन करो। तंतु क्या होते हैं भाई, रेशे को ही तंतु कहते हैं, जिसको अंग्रेजी में फाइबर्स कहते हैं, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो जो मानव के द्वारा निर्मित तंतु होते हैं उनमें बात की जाए तो मानव द्वारा निर्मित तंतुओं के निर्माण के लिए लकड़ी या बांस की लुगदी होनी चाहिए, मतलब लकड़ी हो या बांस की क्या होनी चाहिए, लुगदी होनी चाहिए। अर्थात लुगदी माने होता है उसको पीस करके, मतलब कि अच्छे तरीके से उसकी थोड़ा सा जैसे आटा साना सनावा होता है ना, आटा अगर आप सान दें रोटी बनाने के लिए तो लुगदी हो जाती है, उसी आटे की लुगदी हो गई। तो इसी प्रकार से बांस की या लकड़ी की लुगदी तथा कपास को रासायनिक क्रियाओं का प्रयोग करके घोल में बदल दिया जाता है कपास को, और इसके बाद तैयार घोल को महीने जो है क्या करते हैं, जो उसके बाद में जो घोल तैयार होता है किसका, आ, किसके किसका घोल तैयार होता है भाई, तो जो कपास का जो घोल होता है वो जब तैयार होता है रासायनिक क्रियाओं से, जब उसको हम घोल में बना देते हैं तो जब वो तैयार होता है तो उस तैयार घोल को महीन छेदों वाले एक स्पिनेटर होता है, उससे हम लोग गुजारते हैं। और जब हम उसमें डालते हैं वो तो क्या होता है, महीन महीन जो छेद होते हैं और महीन तथा चमकदार जो है रेशे जो होते हैं उसी छेद से जो होते हैं वो निकलना प्रारंभ हो जाते हैं। और इस रेशे को बाद में क्या किया जाता है, सुखाया जाता है। और मानव के द्वारा बात की जाए तो मानव के द्वारा निर्मित तंतुओं को रियान कहा जाता है। जो मानव के द्वारा बनाए गए जो तंतु होते हैं उनको क्या कहते हैं हम लोग, उसको उसको हम रियान के नाम से जानते हैं। तो ये बात ध्यान ध्यान रखेंगे, जो कि मानव के द्वारा निर्मित जो तंतु होते हैं, जो फाइबर्स होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, रियान कहते हैं। रियान कई प्रकार के होते हैं और इसी के अनुसार उसके रासायनिक तथा भौतिक गुण भी भी अलग-अलग होते हैं। रियान की बात की जाए तो रियान आपके कई प्रकार के होते हैं। पहला होता है आपका नाइट्रो सेल्यूलोज रियान, और दूसरा होता है आपका बिस जो है कोस रियान, और तीसरा होता है आपका कुप्रामोनियम रियान। तो जो नाइट्रोसेल्यूलोज रियान होता है, इसके जो है रियान निर्माण की यह एक प्राचीन विधि है। और इसमें बात की जाए तो सन अठारह सौ चौरासी ईस्वी में प्रोफेसर जॉर्ज एडमर्स ने सबसे पहले इस विधि के द्वारा रियान का निर्माण किया था, नाइट्रोसेल्यूलोज के द्वारा। ओके, दूसरे दूसरा जो है विस्कोस जो रियान है, इस विधि से रियान का आविष्कार सन अठारह सौ बानबे ईस्वी में एक व्यक्ति है मीडल और एक व्यक्ति है बेबर, इन बेबर क्रॉस, तो इन दोनों वैज्ञानिकों ने मिलकर के किया। बांस की लुगदी में कास्टिक सोडा मिलाया और उसे क्षारीय जैन थेड़ में बदला और दो से तीन दिन के बाद में इसमें कार्बन डाइऑक्साइड मिला करके क्या करा, जैन थेड सेल्यूलोज तैयार कर लिया और इस तैयार सेलुलोज को कास्टिक सोडे के घोल में डाल दिया और गाढ़ा कर लिया। और इस गाढ़े पदार्थ को फिर क्या करा भाई, विस्कोस कहते हैं। जो गाढ़ा पदार्थ होता है इसको विस्कोस कहते हैं। और जब विस्कोस जम जाता है तो उसके जम जाने पर इसे बारीक छेदों से क्या करते हैं, गुजारते हैं। और इस प्रकार से जो बारीक छेदों से जो माल निकलता है वही चमकता चमकने लगता है, वो धागे की आकार का निकलता है, तो उसी से हम धागा प्राप्त करते हैं। और इस धागे को क्या कहते हैं, इसी धागे को हम रियान कहते हैं। इन धागों में सुंदर वस्त्रों का निर्माण हम लोग बाद में करते हैं, ठीक है। और जो अगला होता है आपका कुप्रामोनियम रियान। कुप्रामोनियम जो रियान होता है मनुष्य के द्वारा निर्मित जो एक प्रकार से तंतु होता है, इस विधि का आविष्कार किया किसने किया था, तो जो है कुप्रामोनियम जो विधि है रियान बनाने की, इसका जो आविष्कार हुआ था अठारह सौ नब्बे ईस्वी में हुआ था। और फ्रांस के वैज्ञानिक हैं एक, उनका नाम है एल एच देसा पिसज। तो इन महोदय ने, एल एच देसा पिसज ने इस विधि का सबसे पहले प्रयोग किया था। और इस विधि में क्या किया जाता है कि कपास की पट्टियों को कच्चे माल के रूप में प्रयोग में लाया जाता है और कास्टिक सोडे से घोल करके इसमें कॉपर सल्फेट व अमोनिया, अमोनिया हाइड्रोक्साइड डाल करके घोल तैयार किया जाता है। और घोल के जम जाने पर इसे स्पिनेटर जो होता है उसमें बारीक बारीक छेद होते खूब महीन महीन, उसी छेदों में डाल दिया जाता है, उससे गुजारा जाता है। और जब जो है महीन महीन छेदों से माल बहरे जो है बाहर निकलता है तो क्या होता है, वही धागा के रूप में दिखाई पड़ता है। और वही धागा क्या होता है आपका रियान होता है। तो मानव के द्वारा निर्मित तंतुओं को हम क्या कहते हैं, रियान कहते हैं, ठीक।
समझ गए बातें, आगे समझते हैं। अगला प्रश्न है आपका कि ऊन की भौतिक विशेषताएं बताइए। ऊन की भौतिक विशेषताएं क्या है भाई? तो ऊन की भौतिक विशेषताएं क्या होती है? पहली विशेषता होती है इसकी संगठन। ऊन में क्या होता है? संगठन होता है। ऊन एक तरह के रासायनिक तत्व से निर्मित होता है जिसे कैरोटीन कहते हैं। तो क्या रासायनिक तत्व से निर्मित होता है और जिस जिससे बनता है ऊन आपका, वो कौन सा होता है? कैरोटीन से बनता है। और एक ऐसा तंतु है ये जिसमें गंधक पाई जाती है। इसमें 22 से 25 परसेंट ऑक्सीजन ऊन में, और उसके बाद में 50 परसेंट कार्बन, और उसके बाद 16 प्रतिशत नाइट्रोजन और 7 परसेंट हाइड्रोजन और 3 से 4 प्रतिशत तक गंधक पाई जाती है। किसमें? इनकी विशेषता होती है ऊन की। दूसरी विशेषता ये है कि सिकुड़न होती है इसमें। सिकुड़न तो ऊन के तंतु या उसकी खुरदरी सतह पर नमी, दबाव या फिर ताप का प्रभाव पड़ता है और इसके कारण से क्या हो जाता है, ऊन क्या हो जाता है, सिकुड़ जाता है या फिर कभी-कभी चिपक भी जाता है। और इसी कारण से ऊनी वस्त्रों को धोने में भी कठिनाई होती है और क्योंकि यह सिकुड़ जाता है, तो ये बात ध्यान रखेंगे। ऊनी वस्त्र जल्दी सिकुड़ जाते हैं और हालांकि अब तो उसको छांटने धोने के लिए अच्छे अच्छे जो है वॉशिंग पाउडर के स्थान पर आप इजी देखते होंगे, ठीक। उसका नाम इसी पर रखा है, इजी माने होता है सस्ता, मतलब कि सहज में धुलाई कर लें, तो वो चीज़। और तीसरा जो होता है उनकी भौतिक विशेषताएं, तीसरी क्या दूसरी हो गई, तीसरी विशेषता ये है कि सूक्ष्मदर्शी आकृति, मतलब कि सूक्ष्मदर्शी यंत्र से देखने पर इसकी आकृति एक जो है छड़ की तरह दिखाई पड़ती है ऊन की। और इसी सतह मतलब कि इसकी सतह खुरदरी, कटीली और एक दूसरे के अंदर फंसी प्रतीत हुई होती है। और ऊनी तंतु की लंबाई जो होती है एक दशमलव पाँच सूत से अट्ठारह सूत तक होती है। चौथी विशेषता इसकी ये है कि आर्द्रता सूचक होते हैं ये, मतलब कि एक प्रकार से बात की जाए तो ऊनी तंतु जो होते हैं अन्य तंतुओं से ज़्यादा क्या करते हैं, आर्द्रता को मतलब अपने अंदर सोख लेते हैं, पानी को ज़्यादा सोखते हैं, अर्थात नमी को बनाए रखते हैं, ग्रहण करते हैं और अपना भार में क्या कर लेते हैं, तीस परसेंट तक नमी बिना गीला किए हुए ये ग्रहण करते हैं। और इस स्थिति में छूने पर गीला नहीं लगता है और इसके सूखने की गति भी काफ़ी धीमी होती है और इसलिए शरीर की तीव्र वाष्पीकरण को ये रोक करके सर्दी से हमारी रक्षा करता है, ठीक। पांचवी बात यह है कि तापमान का संचालन, क्या तापमान का संचालन भी ऊन के द्वारा हो सकता है। तो आप लिखेंगे कि ऊन का तंतु ताप का कुचालक होता है, इसके लिए ऊनी वस्त्र जो है सर्दी के मौसम में पहनने के लिए बनाए जाते हैं। ऊन के तंतुओं की रचना इस तरह से की जाती है कि इसमें वायु का प्रवेश ना हो सके, इसलिए शरीर का तापक्रम क्या होता है, बना रहता है और वायु उससे क्रिया नहीं कर पाती। छठी बात यह है कि रबड़ सॉरी रगड़ या फिर घसड़ घर्षण का प्रभाव इस पर पड़ता है। रगड़ से ऊन का तंतु कोमल हो जाता है और ऊनी वस्त्र को रगड़ने से क्या हो जाता है, ऊनी वस्त्र सिकुड़ जाता है, मोटा हो जाता है, इसीलिए इसे सूती वस्त्र की तरह रगड़ करके नहीं धोना चाहिए। ओके, ऊन में शक्ति भी होती है, लचीलापन भी होता है, मिलन प्रवणता भी होती है। तो ये कई तमाम सारी जो है चीज़ें हैं उनकी भौतिक विशेषताओं में, तो ये हमने आपको बता दिया। आगे समझते हैं।
तीसरा नंबर प्रश्न आपके समक्ष है कि स्वनिर्मित एवं उत्पादित रेशम में अंतर बताइए। स्वनिर्मित और उत्पादित रेशम में अंतर बताइए, अर्थात जो कुछ जो घर पे बनाए जाते हैं रेशम वो और जो उत्पादन किया जाता है उनका, उनमें दोनों में क्या अंतर होता है। तो पहला अंतर लिखिए भाई स्वनिर्मित रेशम और उत्पादित रेशम में। पहला जो है अंतर ये होता है स्वनिर्मित और उत्पादित रेशम में, पहला अंतर ये है स्वनिर्मित जो रेशे होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, एक मूंगा रेशम, एक टसर रेशम और ती-, तीसरा क्या है अरंटी रेशम। और जो उत्पादित रेशम होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, पहला होता है लपेटा हुआ रेशम और दूसरा होता है कटा हुआ रेशम। ओके, तो और दूसरा अंतर इसका आप लिख सकते हैं कि स्वनिर्मित जो रेशम होता है ये निम्न श्रेणी का होता है। स्वनिर्मित जो रेशम होता है वह निम्न श्रेणी का होता है, जबकि जो उत्पादित रेशम होते हैं उच्च श्रेणी के होते हैं। तीसरी बात यह है इसका अंतर कि स्वनिर्मित रेशम के रेशे जो होते हैं वो छोटे-छोटे होते हैं, जबकि जो उत्पादित रेशम होते हैं उसके, अ, जो है उसकी लंबाई जो होती है 300 से 180 गज तक होती है। चौथी बात इसकी है, चौथा अंतर है कि स्वनिर्मित रेशम के रेशे जो होते हैं वो रेशे के कीड़े जो होते हैं ओक के वृक्ष पर फलते हैं। किसके? तो स्वनिर्मित रेशम के जो रेशे के कीड़े होते हैं वो ओक के वृक्ष पर पला जो है पलते हैं, जबकि जो उत्पादित रेशम के कीड़े होते हैं वो सहतूत के पेड़ों पर जो है पाला जाता है उनको। पांचवी पांचवा अंतर इन दोनों का ये है कि स्वनिर्मित रेशम के रेशे कड़े तथा भारी जो है पन लिए हुए होते हैं, जबकि उत्पादित रेशम के रेशम कोमल होते हैं और अविरल होते हैं, चमकदार होते हैं। छठवां इन दोनों का अंतर यह है कि स्वनिर्मित रेशम के रेशे भूरे, सफ़ेद तथा पीलापन लिए हुए होते हैं, जबकि जो उत्पादित रेशम के रेशे होते हैं श्वेत व स्वच्छ और साफ साफ एकदम से होते हैं। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। और सातवां अंतर भी आप लिख लीजिएगा। सातवां अंतर ये है कि जो स्वनिर्मित रेशम होते हैं इसका रंग निम्न किस्म का होता है, जबकि जो उत्पादित रेशम होते हैं उसका रंग कैसा होता है, उच्च किस्म का होता है। ठीक, ये बात ध्यान रखेंगे। तो ये प्रश्न आपका हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपके समक्ष है। अगला प्रश्न और करके इसी में दिया है कि फैंसी धागों के कोई पाँच प्रकार बताइए। फैंसी धागों के कोई पा-, पाँच प्रकार बताइए। बड़ा ही अच्छा प्रश्न है। तो पहला फैंसी धागों का प्रकार कौन सा आपका हो गया, लूप धागा। दूसरा कौन सा होता है, सलब धागा। तीसरा कौन सा होता है, ग्रंटर धागा। चौथा कौन सा आपका फ्लेक धागा। और पांचवा कौन सा आपका गांठ वाला धागा। ओके, ये पाँच प्रकार हमने आपको बता दिए। आगे समझते हैं। चौथा नंबर प्रश्न आपके समक्ष है, ऊनी एवं वस्ट्रेड वस्त्रों में क्या अंतर होता है। ऊनी एवं वस्ट्रेड वस्त्रों में क्या अंतर होता है, स्पष्ट कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ऊनी और वस्ट्रेड जो वस्त्र होते हैं इनमें क्या अंतर होता है, बढ़िया प्रश्न आपने पूछा, बढ़िया प्रश्न ने इसको रखने का प्रयास किया। तो पहला अंतर ये होता है, ऊनी वस्त्र को हम वूलन फैब्रिक कहते हैं और वस्ट्रेड वस्त्र को हम वस्ट्रेड फैब्रिक कहते हैं। ठीक, हालाँकि पहला अंतर देखते हैं भाई, ऊनी और वस्ट्रेड वस्त्रों में क्या अंतर होता है।
तो जो ऊनी वस्त्र होते हैं, तो ऊनी वस्त्रों में क्या होता है, धागा की गणना कम होती है। ऊनी वस्त्रों में धागा गणना कम होती है। जबकि बात की जाए वस्ट्रेड वस्त्रों की, तो वस्ट्रेड वस्ट्रेड वस्त्रों में धागा गणना ऊँची वस्त्रों की अपेक्षा अधिक होती है। ओके, सॉरी, ऊनी वस्त्रों की अपेक्षा क्या होती है, अधिक होती है। दूसरा अंतर इनमें है कि ऊनी वस्त्रों के तंतु छोटे एवं घुंघराले होते हैं और वस्ट्रेड वस्त्रों के जो तंतु होते हैं सीधे व लंबे होते हैं। तीसरा अंतर इसका ये है, तीसरा अंतर इसका ये है कि ऊनी वस्त्रों के धागे, धागों पर केवल धुनाई ही नहीं, मतलब धुनाई ही की जा सकती है, ढीली बटाई की जा सकती है, जिससे तंतु अपेक्षाकृत कमज़ोर होते हैं। और जो इसमें होता है वस्ट्रेड की बात की जाए तो वस्ट्रेड धागे जो होते हैं धुने जाते हैं और इन पर कंघी की जा, जाती है तथा अधिक बटाई की जाती है, इसीलिए इसके तंतु अधिक मजबूत होते हैं। चौथा अंतर इसका ये है कि जो है ऊनी वस्त्रों की बुनाई का नमूना स्पष्ट नहीं होता है। इन वस्त्रों पर प्रायः सादी बुनाई की जाती है, कभी-कभी ट्वीट जो है ट्वील मतलब बुनाई की जाती है इस पर, किस पर, ऊनी वस्त्रों पर। जबकि बात की जाए वस्ट्रेड वस्त्रों की, तो वस्ट्रेड वस्त्रों में बुनाई का नमूना स्पष्ट होता है, अधिकतर ट्वील बुनाई की जाती है और कभी-कभी सा, सादी बुनाई भी की जाती है। पांचवा अंतर है कि इस पर मुलायम जो है ऊनी वस्त्रों पर मुलायम तथा नरम परसज्जा की जाती है, जैसे कि रोई उठाना, भाप देना, ये सब ऊनी वस्त्रों में हम देख सकते हैं। जबकि बात की जाए वस्ट्रेड वस्त्रों की, तो इस पर कठोर परसज्जाएँ की जाती हैं, जैसे कि झुलसाया जाता है, भाप दिया जाता है, कई प्रकार की चीज़ें। छठवां अंतर ये है कि ऊनी वस्त्रों में धूल के कण अति शीघ्र चिपक जाते हैं, जबकि वस्ट्रेड वस्त्रों में धूल के कण शीघ्र ही नहीं चिपकते, यह धूल के प्रति अधिक प्रतिरोधी होते हैं। ओके, ये कई बातें थी जो हमने आपको बता दी। और जो है ऊनी वस्त्रों की बात की जाए तो ऊनी वस्त्र अधिक गर्म होते हैं, वस्ट्रेड जो वस्त्र होते हैं कम गर्म होते हैं, ऊनी वस्त्र कम महंगे होते हैं, वस्ट्रेड वस्त्र अधिक महंगे होते हैं। ऊनी वस्त्र जो है खेलों के वस्त्रों, जैकेटों, जो है स्वेटर, स्कर्ट, कंबल आदि के लिए जो है उपयोग किए जाते हैं ऊनी वस्त्र। ओके, जबकि जो वस्ट्रेड वस्त्र होते हैं गर्मी में पहनने के लिए तथा कामकाज में पहनने के लिए उपयोगी होते हैं। ओके, ये कई चीज़ें हैं जो कि हमने आपको बता दी। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, यहीं पर देखेंगे, आर करके दिया है। अगला प्रश्न यहीं पर देखेंगे, वस्त्रों की सुरक्षा के लिए कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए। पहली सावधानी, वस्त्रों की सुरक्षा रखने के लिए कौन कौन सी सावधानी होनी चाहिए भाई? पहली सावधानी होनी चाहिए कि कपड़ों को पहनने के पश्चात उनको ठीक प्रकार से बुरुश करके रखना चाहिए, जिसके कपड़ा क्या होता है, जिससे जब आप ऐसे रखेंगे तो क्या होगा, कपड़ों से धूल सब निकल जाएंगी। दूसरी, दूसरा इसकी सावधानी क्या होनी चाहिए भाई? दूसरी सावधानी की सूती वस्त्र जिस, जिनसे स्टार्च लगी हो, सूती वस्त्र जिनमें स्टार्च लगी हुई होती है उनको साफ पानी से धो करके उनका स्टार्च निकाल करके सुखा करके सावधानी से रखना चाहिए। स्टार्च युक्त कपड़ों को कीड़े काट जाते हैं जिससे वह उपयोग के योग्य नहीं रह जाता है। तीसरी बात यह है कि वस्त्रों को संग्रह करने से पहले कभी-कभी बीच में धूप तथा हवा लगाते रहना चाहिए, इससे यदि वस्त्रों में कीटाणु होंगे तो वो नष्ट हो जाएंगे। चौथी बात इसकी ये है वस्त्रों की सुरक्षा के लिए सावधानी। चौथी सावधानी ये है कि वस्त्रों को जिस बक्से में रखा रखना हो उसे पहले धूप में रखना चाहिए, जिससे क्या हो कि उसमें से कीड़े जो हैं वो निकल जाएं। इसके पश्चात कपड़ों को बुरुश लगा करके तक जो है बुरुश लगा कर तह करके बक्से में क्या कर दिया जाए, बक्से में रख जो है रखना चाहिए। पांचवा इसका जो है ये सावधानियां होनी चाहिए कौन सी, कि मैले वस्त्रों का संग्रह नहीं करना चाहिए, क्योंकि मैल के कारण वस्त्र गल जाते हैं और उन्हें कीड़े खा जाते हैं। तो ये कई चीज़ ही हमने आपको बता दी। आगे बढ़ते हैं, पांचवा नंबर प्रश्न है आपके समक्ष, पर्दों का चुनाव करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। मान लेते हैं गांव में जो है पर्दा बेचने आया और आपका बड़ा ज़्यादा मन कर रहा है कि नहीं हमको पर्दा खरीदना है, तो किन किन बातों का आप ध्यान रखेंगी। पहली बात तो ये है कि पर्दा वाले जब कोई आए तो आपको पर्दों का कपड़ा खरीदते समय इस बात पर विशेष ध्यान देना चाहिए कि कपड़े का रंग कैसा होना चाहिए, कपड़े का रंग पक्का होना चाहिए, अर्थात उतरे न जल्दी। दूसरा बात यह है कि पर्दों का रंग कमरे की रंग योजना से मिलता जुलता होना चाहिए, इस प्रकार कमरे का सौंदर्य जो होगा बढ़ जाएगा। तीसरी बात यह है कि पर्दे का जो है कपड़ा मजबूत और टिकाऊ होना चाहिए। चौथी बात यह है कि पर्दे का चुनाव करते समय यह भी ध्यान में रखना चाहिए कि पर्दा किस उद्देश्य से लगाया जा रहा है। ओके, पांचवी बात इसकी यह है कि पर्दे के कपड़े के रंग का चुनाव मौसम के अनुसार करना चाहिए। बच्चों के कमरे के लिए गहरे तथा फूलदार पर्दों का प्रयोग किया जाना चाहिए। ओके, सोने और खाने के कमरे में हल्के और ठंडे रंग के पर्दों का प्रयोग किया जाना चाहिए। छठ जो है छठवां इसका जो है महत्व इसका क्या है भाई, किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए आपको पर्दों का चुनाव करते समय। छठवीं बात है कि पर्दों का कपड़ा हल्का होना चाहिए, भारी पर्दों को धोने में क्या होता है, कठिनाई होती है। सातवां बात ये कि पर्दे के रंग तथा कपड़े की बनावट के साथ साथ इस बात पर भी ध्यान रखना चाहिए कि कमरे की दीवारें किस तरह की हैं। अगर दीवारों पर चित्र लगे हैं तो पर्दे सादा होने चाहिए, अगर दीवारें सादा हैं तो पर्दे पर डिजाइन बनी होनी चाहिए। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे।
अगला प्रश्न आपके समक्ष है और करके दिया, धब्बे छुड़ाने के सामान्य निर्देश बताइए। धब्बे छुड़ाने का पहला निर्देश ये है कि जब ताज़ा लगे धब्बे को सरलता से छुड़ाया जा सकता है। धब्बा जितना पुराना हो जाएगा उसको छुड़ाना उतना ही कठिन हो जाता है। और धब्बे की बात की जाए तो जो है जिन धब्बों की प्रकृति का पता हो उन्हें मतलब उनके निश्चित विशिष्ट प्रतिकर्मक से छुड़ाना चाहिए। और प्रति मार जो है कर्मक का चुनाव विवेक और समझ बूझ के साथ करना चाहिए, ठीक। और वस्त्रों की प्रकृति वयन एवं रचना के अनुकूल ही धब्बे छुड़ाने वाले पदार्थ जो होते हैं उनका चयन करना चाहिए। रासायनिक प्रतिक्रम का प्रयोग करते समय पहले उसके तंतु घोल का भी प्रयोग करना चाहिए। एक बार ही किसी प्रतिकर्मक को सांद्रित अवस्था में लगा देने की अपेक्षा कई बार तनु घोल लगाना अच्छा रहता है, क्योंकि इससे बार जो है क्या होता है, इस बार वस्त्र को हानि नहीं पहुँच जाती है। ओके, तो ये कई चीज़ें थी हमने आपको बता दी। धब्बे छुड़ाने के सामान्य निर्देश हैं ये, और भी कई चीज़ें हैं, किसी दिन चर्चा कर लेंगे विस्तार से। धब्बे छुड़ाने की कई विधियाँ होती है। पहली है घोलक विधि, दूसरी आपकी हो सकती है रासायनिक विधि, तीसरी अवशोषक विधि, चौथी आपकी और भी हो सकती है। ओके, तो ये तीन विधि बड़ी फेमस हैं आपकी, ये बात ध्यान रखेंगे। अब आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके समक्ष छठवां नंबर प्रश्न है, बुनाई के प्रकार बताइए। प्रश्न क्या है आपके समक्ष भाई? प्रश्न है कि बुनाई के प्रकार बताइए। तो बुनाई कितने प्रकार की होती है, प्रश्न आपसे पूछा गया, बुनाई के प्रकार बताइए। तो बुनाई क्या है भाई, बुनाई कितने प्रकार की होती है? रंगाई को अंग्रेजी में डेइंग कहते हैं। रंगाई को क्या कहते हैं? रंगाई को डेइंग कहते हैं। और प्रश्न क्या है, बुनाई। बुनाई को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? बुनाई को अंग्रेजी में क्या कहते हैं भाई? बताने का प्रयास करें सभी लोग, जितने भी लोग देख रहे हैं, बुनाई को अंग्रेजी में क्या कहते हैं ये बात बताने का प्रयास करें। ओके, चलिए, बुनाई को क्या कहते हैं? बेबिंग। बुनाई को क्या कहते हैं? बेबिंग, बिल्कुल ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो बुनाई की कितने प्रकार पूछ रहा है ना, तो बुनाई के प्रकार बताइए। तो पहला प्रकार होता है गोलाकार व सपाट बने हुए वस्त्र, ठीक है। क्या? गोलाकार व सपाट बने हुए वस्त्र कुछ होते हैं। अब बुनाई की जो है मशीन में बहुत सी हुक लगी हुई सलाइयाँ होती हैं, जिनको बाहर मतलब बराबर की दूरी पर रखा जा सकता है। जो वस्त्र बुना जाता है उसके माप के अनुपात में इन सुइयों को लगाया जा सकता है। मशीन जिसमें सुई वृत्ताकार लगी हुई है या मोजे व अन्य गोलाकार वस्त्र बुनने के प्रयोग में आती हैं। यदि सुइयों को सीधी कतार में लगाया जाता है तो इकहरी चौड़ाई का वस्त्र जो है बुना जा सकता है, जिसको सपाट जो है बुनाई का वस्त्र कहते हैं। ओके, आगे देखते हैं।
एक रिन जो है रिब बुनाई होती है, एक तहदार बुना मतलब कि तहदार बुनाई होती है। तो ये कई बुनाई है। ओके, अब आगे समझते हैं। अगला प्रश्न आपको आर करके दिया है, कताई से पूर्व रंगाई की विधियाँ बताइए। कताई से पूर्व रंगाई की विधियाँ बताइए। तो कताई से पूर्व रंगाई की विधियाँ क्या हो सकती हैं भाई? कताई माने होता है कटाई से पूर्व पहले ही रंगाई की विधियाँ कैसे जो है बताने के लिए पूछ रहा है। तो आपसे अगर पूछ रहा है कि कताई से पूर्व रंगाई की विधियाँ बताइए तो आपको बताना बिल्कुल पड़ेगा। तो कताई से पूर्व रंगाई की जो विधियाँ हैं, पहली विधि आपकी कौन सी है? तंतुओं की रंगाई। दूसरी है आपकी सलब की रंगाई। तीसरी है आपकी जो है लच्छियों की रंगाई। ओके, क्या है तीसरी? लच्छियों की रंगाई। तो ये तीन जो है प्रकार की रंगाई विधियाँ हैं जो कि हमने आपको बता दी। ठीक है, हो गई क्लियर बातें। तो आगे हम समझते हैं अगला प्रश्न आपके समक्ष है। ये सारे के सारे प्रश्न आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण थे जो कि हमने आपको बताया, और लगातार यहाँ से प्रश्न एग्जाम्स में आते हैं। और इसी प्रकार से यहाँ पर हमने दस प्रश्न आपको बताए लघुत्तरीय के। इन दस के दस प्रश्नों के उत्तर भी हमने आपको बताने का प्रयास कुछ टूटी फूटी शब्दावली में करने का प्रयास किया है, और जो कुछ भी आपके समझ में ना आया हो उसको और भी मैं समझाने का प्रयास करूँगा। उसके लिए बहुत बहुत जो है माफ़ी चाहेंगे आप लोगों से। और अब आप लोग अगर इस वीडियो को तीन से चार बार देख लेंगी तो निश्चित तौर पर आप जो है आसानी से हर एक मुद्दे को कर पाएंगी। तो आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में लाइक करें, शेयर करें, सभी दोस्तों के पास वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। प्रत्येक व्यक्ति जो है आप लोगों से एक यही रिक्वेस्ट है कि आपके घर में जितने फ़ोन हैं सभी फ़ोन से क्या करें, आप यूट्यूब खोलें और shukla study point सर्च करके आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आप जो है वीडियो देखें जो है उसको चाहे ना देखें, लेकिन आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हालांकि आपके घर वाले कोई देखेंगे नहीं, लेकिन आप लोगों को तो कंपलसरी है देखना, चूँकि आपके पेपर लगे हुए हैं। तो आप देखिए, आपके घर वाले देखेंगे नहीं, और आप उसका बेल आइकन भी मत प्रेस करिए। बस वीडियो को लाइक करवा दीजिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, क्योंकि आपका shukla study points आपके साथ लगातार बना हुआ है। आपका ही प्यार दुलार है जिसके कारण से मैं आपको पढ़ा पा रहा हूँ। ओके, आगे बढ़ते हैं और भी प्रश्नों को हम देखने का प्रयास करते हैं। केवल जो है दो प्रश्न के उत्तर यहाँ पर देने हैं, ये बात ध्यान रखेंगे। केवल दो प्रश्न के उत्तर देने हैं। खंडसा से पाँच सौ शब्दों में आपको जो है एक प्रश्न का उत्तर पाँच सौ शब्दों में आपको लिखना है। ओके, ये बात ध्यान रखिए। पांच प्रश्न हैं, उनमें से केवल दो प्रश्न छांटने हैं। सातवां नंबर प्रश्न आपके समक्ष है कि वस्त्र तंतुओं का वर्गीकरण कैसे किया जा जाता है। वस्त्र तंतुओं का वर्गीकरण कैसे किया जाता है? प्राकृतिक एवं कृत्रिम तंतुओं के बारे में आप क्या जानती हैं, समझाइए। प्रश्न क्या है कि वस्त्र तंतुओं का वर्गीकरण कैसे किया जाता है। तो सबसे पहले आपकी हेडिंग क्या होगी इसमें, वस्त्र तंतुओं का वर्गीकरण। दूसरी हेडिंग कौन सी होगी, प्राकृतिक एवं कृत्रिम तंतुओं के बारे में आप क्या जानती हैं। तो आप लिखेंगे प्राकृतिक एवं कृत्रिम तंतुओं के बारे, मतलब कि प्राकृतिक एवं कृत्रिम तंतुओं के बारे में, या फिर आप लिखेंगे इसके कई प्रकार होते हैं, फला फला फला, इस प्रकार से लिखेंगे। ओके, अगला प्रश्न आपके समक्ष अठारह नंबर प्रश्न है। तो ये आप पहले प्रश्न का उत्तर जो होगा मैं आपको देने का प्रयास करूँगा, हो सकता है वीडियो आपको बना दूँ, तो आप लोग जो है चैनल चैनल के साथ लगातार बने रहेंगे। ओके, चैनल पर अगर आप लोग बने रहेंगे लगातार तो आपको जो है इसके और भी वीडियो मिलते रहेंगे और पेपर टू की वीडियो जल्द ही आपके समक्ष आएगी प्रसार से जो है शिक्षा की, तो आप लोग परेशान मत होइए। अगला प्रश्न है आपका आठवां नंबर, वस्त्र विज्ञान। प्रश्न क्या है? वस्त्र विज्ञान का ज्ञान गृहिणी के दैनिक जीवन में महत्वपूर्ण क्यों है? इसकी जानकारी से क्या क्या लाभ होते हैं? प्रश्न क्या है कि वस्त्र विज्ञान का ज्ञान गृहिणी के दैनिक जीवन में महत्वपूर्ण क्यों है, इसकी जानकारी से क्या क्या लाभ होते हैं? मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न नौवां नंबर प्रश्न आपके समक्ष है। नौवां नंबर प्रश्न है, हथकरघे से आप क्या समझती हैं? हथकरघे से आप क्या समझती हैं? इसके विभिन्न अंगों के कार्यों का विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके समक्ष आ चुका है। तो ये प्रश्न आपका बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, एग्जाम्स में लगातार आएगा और आ सकता है। वही दसवां नंबर प्रश्न आप देखेंगे। दसवां नंबर प्रश्न आपके समक्ष है कि घर के वस्त्रों को धोने से लाभ तथा धोबी के वस्त्र धुलवाने से हानियों का वर्णन कीजिए। अर्थात घर के लोग अगर वस्त्र को धुलेंगे तो उससे लाभ होता है, तो वो लाभों को बताएं। उसके बाद में अगर धोबी से वस्त्र को धुलवाया जाए तो उसकी कई हानियाँ होती हैं, तो कौन-कौन सी हानियाँ हैं ये आपसे पूछ रहा है। ओके, अगला प्रश्न आपके समक्ष है। अगला प्रश्न देखिएगा, ग्यारह नंबर प्रश्न है, रेशम को वस्त्रों का राजा क्यों कहा जाता है? रेशम कीट पालन का विस्तार से वर्णन कीजिए। तो हमने रेशम को, जो रेशम का राजा क्यों कहा जाता है, पहले हमने बता दिया चूँकि इसमें गुणवत्ता है, इसमें कई प्रकार की चीज़ें हैं रेशम में, तो इसीलिए ये वस्त्रों का राजा कहलाता है कौन? रेशम। ये बात ध्यान रखेंगे। तो रेशम कीट पालन का विस्तार से वर्णन कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम्स में लगातार आता रहा, तो आप लोग इन प्रश्नों को जो मैं आपको देखने का प्रयास करूंगा। अगर आप लोगों के जो है पास सीरीज है तो आप लोग सीरीज से देख करके आसानी से पढ़ लीजिएगा। ओके, चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार दुलार बनाए रखिएगा। और आपको बता दूं कि ये वीडियो भी अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो इन सभी वीडियो को आप लोग देख लीजिएगा। इसमें बहुविकल्पीय प्रश्नों को कैसे याद करने का एक प्रकार का तरीका हमने बताया है, बहुत अच्छा तरीका है। और आपको बता दूं पढ़ा लिखा जैसे कि आपने जो कुछ भी पढ़ा वो कैसे याद रहे, इसको लेकर के हमने ये वीडियो आपके समक्ष बनाने का प्रयास किया है। तो आप लोग इस वीडियो को भी देखने का प्रयास करेंगे और जो है ऊपर वाली जो हमने आपको बता दी थी उसको भी देख लीजिएगा। ओके, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तक तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार दुलार हमेशा से बनाए रखिएगा। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, बहुत बहुत धन्यवाद।